अग हमने देखिए भोगोलिक आधार पर भोगोलिक आधार पर राजिस्तान के बनों को कितने भागों माटा था पांच कितने भागों में पांच राजिस्तान में जो बन पाए जाते हैं पेड़ पोदे पाए जाते हैं इनको कितने भागों माट दिया अपने 5 कितने भागों में 5 और 5 भागों में जो अपने बन माटे थे राजिस्तान के तो पहला जो बन का प्रकार था तो दिख समझना भीता मैंने बताया आप प्रथम बनों को मरुस्तलिय, कैसे वही मरुस्तलिय काटेदार वन काटेदार बन कैसे वही मरुस्तलिय, आप समझना बन कितने फिरकार की बता है मेनें पांच दिमाग नहीं लगा ना, खुदका केवल समझना है आपको अब आप देखिए वनों का जब डिवाइडेशन करेंगे अपन तो आप सोचो प्यारे विद्यार दियो यह अपना राजस्तान है यह अपना क्या है भई राजस्तान ठीक है तो आप देखिए मैंने आपके लिए बताया प्यारे दोस्तों अक भई राजस्तान में ये एक परवत माला गुजरती है ये क्या गुजरती है ये को परवत माला समझना हाँ और परवत माला है ये अपनी जो अराभली कौन से है वही अराभली और प्यारे दोस्तों ये राजस्तान का पश्चमी भाग है ये राजस्तान का उत्री भाग है ये राजस्तान का पूर्वी भागे और ये राजस्तान का दक्षिनी भागे डाइग्राम में समझना है रटना नहीं है दिमाग में लिखना है सीधा ठीक है अब आप सोचो ये जो राजस्तान के अराबली में जो मैंने white line न खीची हैं यहाँ पर पायी जाता desert desert कहें तो आपको इधर क्या देखने को मिलेगा मरुस्तल मिलेगा क्या मिलेगा अव आप देखिए मरुस्तल और मरुस्तल का نام आपको पता है यहाँ पर है थार का मरुस्तल अराबली की पश्चिम में इधर वाले छेतर में टोटल जिलों की संक्या है तेरा कितने जिले हैं तेरा तेरा जिलों में से बारा जिले ऐसे हैं जो किस में आते हैं मरुस्तल में एक मात्र जिला आपका बचेगा वो बचेगा सिरोही कौन सा बचेगा सिरोही जो मरुष्टल का जिला नहीं है तो आप सोचो बारे जिले राजिस्तान में डेजर्ट में आते हैं डेजर्ट मरुष्टल और मरुष्टल के हैं तो ऐसा छेत्र जहां पर वर्षा बहुत कम होती हो पेड़ कम पाए जातो हो जल इसतर नीचे हो कहने का मतलब मरुस्तर वो छेतर होता है आप बताओ विटा मरुस्तर में जो पाए जाएंगे वो कैसे बन पाए जाएंगे काटेदार तो मैं आपको बता दूँ इन बनों में आप से पूछे कि कितने वर्षा सेंटीमीटर में पाए जाते हैं तो ओसत दस से कितने चालीज कितने सेंटीमीटर दस से चालीज प्रप्रसन पूछेगा राजस्तान में मरुस्तर ये काटेदार बनों का बिस्तार बताईए कहां कहां पर पाए जाते हैं तो आपको सीधा क्या लिखना है थार के मरुस्तल में कहां पाए जाते हैं थार के मरुस्तल में पर आप इसमें क्या है पादब लिखेंगे क्या लिखेंगे पादब अक भई थार के मरुस्तल में जो काटे दारबन होते हैं इसमें कौन कौन से पेड़ पाए जाते हैं तो देखो इसमें आपका एक तो पाए जाएगा खेजडी क्या मिलेगा देखने को खेजडी एक आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर पादप रोहिडा कौन सा पादब है बिटा रोहिडा उसके बाद आपको मिलेगी नाग फनी क्या है वही नाग फनी उसके बाद आपको वेर के पादब मिलेंगे यहाँ पर उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए दंदा थूर मिलेगा क्या मिलेगा दंदा थूर उसके बाद आपको यहाँ पर बभूल मिलेगा क्या मिलेगा बभूल तो आदी ऐसे ब्रक्ष पाए जाते हैं जो हमारे किस प्रकार की पादव में आते हैं मरुफतलिये काटेदार बनों में तो वापिस समझे बिटा प्रॉपिक चल रहा था और टॉपिक था राजस्तान में बन टॉपिक का नाम क्या था राजस्तान में बन तो राजस्तान की अपन पढ़ रहे थे बन संपदा और राजस्तान के बनों को कितने भागों में बाट दिया आपने पाँच तो पहला प्रकार कौन सा बताया मैंने आपको मरुष्टलिये काटेदार बन और मरुष्टलिये काटेदार बनों में बरसा कितनी होती है 10 से 40 उसके बाद विश्टार कहा पाया जाता है थार के मरुष्टल में पादप कौन कौन से मिलेंगे खेजडी, रोहिडा, नागफनी, बेर, दंदा, थूर और बवूल अब आप से पूशा जाए भाई इनकी विशेष्टा क्या है तो आपको लिखनी नहीं है नॉर्मली समझनी है विशेष्टा और विशेष्टा में आपको पता होना चीए काटेदार जो बन होते हैं इन बनों में काटों की अधिकतार पत्तियों की कमी पाई जाती है काटे तो अधिक होते हैं पत्तियों की क्या होती है? कमी होती है अधिक गर्मी सेहन कर सकते हैं, सूखा सेहन कर सकते हैं तो हेडिंग लगाईए हेडिंग राजस्तान में बन राजस्तान में बन फोराश्ट इन राजस्तान ठीक है लिखे नमबर एक सुष्क मरुस्तलिय एक काटेदार बन सुष्क मरुस्तलिय काटेदार बन कौन से बने हैं सुष्क मरुष्टली है लखे वर्षा 10 से 40 सेंटी मीटर लखे विस्तार थार के मरुष्टल में विस्तार कहा है इनका थार के मरुष्टल में लखें प्रमुख पादप खेजडी रोहिडा नागफनी बेर दंदा तूर बभूल जाड़िया लखें बिस्तार बिस्तार, लटार के बिस्ता रेखें लखें पक्तों की कमी वे काटों की अधिकता पाई जाती है पक्तों की कमी वे काटों की अधिकता पाई जाती है पत्तों की कमी वे काटों की क्या पाई जाती है अधिकता तो इसमें पत्ते कम और काटे क्या होते है वही अधिकता पाई जाती है ठीक है लिखें अधिक गर्मी वे सूखा सेहन कर सकते है अधिक गर्मी वे सूखा सेहन कर सकते है अब आपको देखो इतना अब सोचना ये एक साव एकजाम में प्रसंड कैसे आएगा तो आप से पूछ सकता है वो प्रसन का तरीका भी देख लिजिए साथ में आपके उसने दे दिया प्रसन काटे दारवन कौन से जिले में पाए जाते हैं ओप्रसन ए वी सी डी एक दे दिया आपके बीका नेर अजमेर बासवाडा अलवर काटे दारवन कौन से जिले में पाए जाते हैं तो आपका उतर सीधा क्या हो जाएगा बीका नेर तो बनों को कितने भागों माटा पाँच एक प्रकार के बन कम्प्लीट किसी को के प्रॉब्लम प्रॉब्लम किसी को तो राश्तन में काटे दार बन थार के मरुष्तन में पाए जाएंगे